अब न्यूक्लियर फिजिक्स में बड़ा ही सिंपल सा काम है। अपन ने अभी तक स्टडी करी थी न्यूक्लियस के आसपास जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा था उसकी। अब जो न्यूक्लियस है उसकी प्रॉपर स्टडी करना चाह रहे हैं अपन। तो इसमें क्या होता है, पहली चीज बहुत सिंपल से कुछ पॉइंट्स हैं। साइज ऑफ न्यूक्लियस याद रखिएगा, इस ऑर्डर का होता है। रेडियस जो है ए की पावर 1/3, ए क्या होता है, एटॉमिक मास नंबर, उसकी पावर 1/3 की प्रोपोर्शनल होता है। तो बड़े स्टैंडर्ड रिजल्ट इनको याद रखिए। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो जेई वाले कंफ्यूज कर सकते हैं आपको जेईई मेंस में, वो क्या है, न्यूक्लियर डेंसिटी याद रखिएगा इंडिपेंडेंट ऑफ मास नंबर होती है और वो फिक्स है। आप जो न्यूक्लियस उठाएं जिसका यूनिवर्स में उसकी डेंसिटी फिक्स होती है, ये याद रखिएगा स्टैंडर्ड रिजल्ट। मास डिफेक्ट, अब मास डिफेक्ट क्या होता है बच्चों, जो आप न्यूक्लियस है, मान लीजिए मैं हाइड्रोजन का न्यूक्लियस लाया तो मैं क्या एक्सपेक्ट करूंगा, उसका कुछ मास होगा, मैं कैलकुलेट करूंगा थियोरेटिकली, लेकिन जब एक्चुअल में उसका मास मेजर कराया जाता है वो थोड़ा सा कम आता है। तो जो कम आता है मास, जो एक्चुअल मास होना चाहिए, जो थियोरेटिकली कैलकुलेट करते हैं अपन, उससे कम आता है, उसी को मास डिफेक्ट बोला जाता है। और ये ही मास डिफेक्ट जो है बाइंडिंग एनर्जी का कंसेप्ट बनता है। मास डिफेक्ट कैसे बाइंडिंग एनर्जी कंसेप्ट होता है बच्चों, जो बाइंडिंग एनर्जी के लिए रिएक्शंस आती हैं क्या होती हैं, मान लीजिए आपका कोई न्यूक्लियस है एक्स का, आप इसको तोड़ के प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बनाना चाहते हो। आपने कोई न्यूक्लियस, मान लीजिए कार्बन का न्यूक्लियस, मैंने उसको कुछ एनर्जी दी, उसको तोड़ के प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बना दी, तो जो एनर्जी लगती है न्यूक्लियस को तोड़ने में उसी को बोला जाता है बाइंडिंग एनर्जी। और यहाँ पे बहुत से लोगों ने बोला कि बाइंडिंग एनर्जी है, अच्छी बात है। तो आपको पता है एक्स जो है इसका मास कम होगा और फाइनल जो प्रोडक्ट्स बने उनका मास ज्यादा होगा, तो फिर मास आया कहाँ से? तो बच्चों यहाँ पे जो एनर्जी अपन सप्लाई करते हैं, आपने कुछ एनर्जी दी होगी तभी तो टूटा होगा ये, तो जो energy is equivalent to a mass, तो इसको रिप्रेजेंट करते हैं आइंस्टीन की बड़ी फेमस इक्वेशन से, E is equals to delta m into c square। ये इक्वेशन यही बताती है कि कोई डेल्टा m मास है, मास डिफेक्ट इक्वल कोई डेल्टा m मास है, तो वो कितनी एनर्जी को करस्पॉन्ड करता है। तो अगर आपका delta m 1 atomic mass unit है, तो 1 एटॉमिक मास में बहुत कम मास होता है 1 AMU, उसकी जो एनर्जी होती है वो होती है 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये रिजल्ट याद रखना है, कैलकुलेशन में हेल्प करता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट रिलेशन आता है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन, मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन का समेशन। तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन में क्या होता है, सबसे ज्यादा देखा गया नेचर में आयरन की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा है, मतलब सबसे ज्यादा स्टेबल है किसके अकॉर्डिंग, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन के क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग। तो अगर सबसे ज्यादा स्टेबल अगर आयरन है इस क्राइटेरिया अकॉर्डिंग, तो हर जितने भी अपने पीरियोडिक एलिमेंट पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स हैं वो क्या चाहेंगे, आयरन की तरफ जाना, ताकि स्टेबिलिटी अटेन कर सके। तो बच्चों जो नीचे वाले होते हैं कम एटॉमिक मास वाले, वो क्या करते हैं, छोटे छोटे एलिमेंट्स होते हैं, फ्यूज करते हैं, एक दूसरे मिक्स होते हैं, मास बढ़ा के आयरन की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, तभी तो आयरन का जाएंगे, पास आके वो अपने आप को मर्ज करके मास बढ़ाएंगे। तो याद रखना जो आयरन के नीचे वाले होते हैं, इधर वाले जैसे कार्बन हो गया, हाइड्रोजन, हीलियम, ये सब क्या करते हैं, फ्यूजन कर सकते हैं, फ्यूज करके एक दूसरे को बड़ा बना। लेकिन इधर जो आगे वाले जैसे यूरेनियम हो गया, इस टाइप के जिनका मास बहुत ज्यादा होता है, उनको अपना मास कम करना पड़ेगा आयरन पाने के लिए, तो इधर वाले जो हैं फिजन करते हैं। तो आयरन के राइट वाले फ्यूजन, लेफ्ट वाले फ्यूजन करा करते हैं। नेक्स्ट करते हैं बच्चों। अब बच्चों न्यूक्लियर फोर्स क्या है? न्यूक्लियर फोर्स बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज है कि न्यूक्लियर फोर्स जो है सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है नेचर में, वो याद रखना हमेशा अट्रैक्टिव होती है। मतलब मान लीजिए आपका एक बेसिक सा न्यूक्लियस बनाता हूँ, प्रोटॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन। अब देखिए ये प्रोटॉन जो है इस प्रोटॉन को रिपेल करेगा, रिपल्शन को इसको बाहर जाना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में जाता नहीं है। तो कौन है जो उसको रोक के रखता है? तो एक्चुअल में बच्चों वो आती है न्यूक्लियर फोर्स। तो न्यूक्लियर फोर्स कौन लगाता है? सब मतलब प्रोटॉन प्रोटॉन पे लगाता है, न्यूट्रॉन भी प्रोटॉन पे लगाता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन पे लगाता है। मतलब प्रोटॉन प्रोटॉन में भी लगती है फोर्स, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में भी लगती है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन सब में ही ये फोर्स लगती है। और ये फोर्स याद रखिएगा हमेशा अट्रैक्टिव नेचर की होती है, मतलब ये अट्रैक्ट ही करती है, रिपेल नहीं कर सकती, इसका काम ही अट्रैक्शन होता है। और ये लगती कहाँ है? सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस के अंदर। मतलब इसकी जो रेंज होगी वो होती है 10⁻¹৫ फर्मी। मतलब ये डिस्टेंस आपको पता ही है कहाँ आता है, सिर्फ और सिर्फ ये डिस्टेंस न्यूक्लियस के अंदर ही मिल सकता है। तो इसलिए न्यूक्लियर फोर्स है, because ये न्यूक्लियस के अंदर होती है, बाहर ये एग्जिस्ट ही नहीं करती है फोर्स। इसमें कोई फॉर्मूला नहीं है न्यूक्लियर फोर्स में, सीधे थियोरेटिकल क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट आता है बच्चों, जैसे आपने देखा, जैसे ये मान लीजिए प्रोटॉन है, स्टेबल हो जाता है because of attraction, और रिपल्शन होता है कुलम वाला। लेकिन मान लीजिए अट्रैक्शन ज्यादा ना मिल पाए या फिर रिपल्शन बहुत ज्यादा हो जाए, फिर क्या होगा उस केस में? उस केस में क्या होता है, आपका रेडियो एक्टिविटी होना स्टार्ट। रेडियो एक्टिविटी कुछ नहीं है, जब न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाता है तो अपने अंदर से वो प्रोटॉन न्यूट्रॉन को बाहर निकालना स्टार्ट कर देता है, वही है अपनी रेडियो एक्टिविटी। तो बड़ा ही ध्यान से देखते हैं, केमिस्ट्री वाला ही पार्ट है आपका सारा ये। तो तीन टाइप के रेडियो एक्टिविटी एमिशन होते हैं, अल्फा बीटा गामा। सबसे पहले देखते हैं अल्फा बीटा, अल्फा डीके में। अल्फा बीटा में याद रखिएगा जो पार्टिकल एमिट होता है फाइनली बाहर निकलता है वो होता है एक हीलियम पार्टिकल, इसी को अल्फा पार्टिकल नाम दिया गया। तो अल्फा पार्टिकल जस्ट एक ही चीज है हीलियम, मतलब वो नाम एक ही है इनके, याद रखिएगा, ऐसा अलग मत समझिएगा, अल्फा अलग नहीं होता, ये अल्फा पार्टिकल। और कुछ एनर्जी रिलीज होती है जिसको क्यू वैल्यू बोलते हैं। क्यू वैल्यू बड़ा ही कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट, क्यू वैल्यू होती क्या है? क्यू वैल्यू कुछ नहीं है, जो रिएक्टेंट होते हैं उनकी एनर्जी माइनस प्रोडक्ट जो बनते हैं उनकी एनर्जी का डिफरेंस होता है Q value, reactant minus product. तो जो एनर्जी रिलीज हुई इसको क्यू वैल्यू के नाम से आपने जाना यहाँ पर, ठीक है। तो अल्फा डीके में देखिएगा एक हीलियम पार्टिकल रिलीज करता है, तो क्यू वैल्यू क्या हो जाती है बच्चों, mass defect into C square. Mass defect होता है यहाँ पे हो गया mx minus my minus mx minus my minus mhe।
ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी बच्चों यहाँ से अल्फा पार्टिकल क्या आती है आपकी, जब आप मोमेंटम कंजर्वेशन, एनर्जी कंजर्वेशन सब लगा देते हैं तो फाइनल जो एनर्जी आती है काइनेटिक अल्फा वो होती है a-4 upon A into Q value of the reaction. अब याद है क्यू वैल्यू निकालने का ध्यान रखेंगे। आप देख सकते हैं ये फैक्टर जो है a-4 by A, मतलब ये जो अराउंड काइनेटिक एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन अल्फा पार्टिकल लेके जाता है, लगभग मान लीजिए 96 टू 98% जो एनर्जी रिलीज होती है रिएक्शन में, लगभग उसका मैक्सिमम पोर्शन जो है कौन लेके जाएगा आपका अल्फा पार्टिकल। तो याद रखिए मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी यहाँ पे अल्फा पार्टिकल ही लेके जाता है। नेक्स्ट आता है बच्चों, दो टाइप के बीटा डीके होंगे आपका। पहला होता है beta minus decay and beta plus decay. अब बीटा माइनस में क्या होगा, आपका पार्टिकल निकलता है वो एक इलेक्ट्रॉन होता है, और बीटा प्लस में जो इलेक्ट्रॉन पार्टिकल निकलता है उसको बोलते हैं पॉजिट्रॉन। पॉजिट्रॉन कुछ नहीं है, इलेक्ट्रॉन का एक एंटी पार्टिकल ही होता है। प्लस बीटा डीके में जो पार्टिकल एक और निकलता है उसको बोलते हैं अपन म्यू बार, इसको लिखा जाता है, इसको बोलते हैं अपन एंटी न्यूट्रिनो, और ये होता है न्यूट्रिनो जिसका एंटी पार्टिकल होता है, इसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब न्यूट्रिनो एंटी न्यूट्रिनो की बड़ी स्पेशल बात क्या आती है, पहली चीज जो फोटोन जैसी ना लगभग वैसी प्रॉपर्टीज है। एंटी न्यूट्रिनो न्यूट्रिनो का मास लगभग रेस्ट मास जीरो होता है, वो स्पीड ऑफ लाइट से चलते हैं, वैसी प्रॉपर्टीज है। अब बीटा माइनस में याद रखिएगा आपका एक इलेक्ट्रॉन निकलता है, और बीटा प्लस में एक जो निकलने वाला पार्टिकल उसको पॉजिट्रॉन बोलते हैं अपन, इलेक्ट्रॉन का उल्टा पार्टिकल। अब यहाँ पे बच्चों बहुत ज्यादा कैलकुलेशन वैसे काम की आती है, जैसे अल्फा डीके में क्या होता है, ये फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये बहुत काम आता है, लेकिन याद रखिएगा इसमें इतने फॉर्मूले जनरली काम आते नहीं, कैलकुलेशन बहुत कम ही देखी गई जेईई मेंस में। तो इसमें आपको क्या याद रखना है, जो टोटल एनर्जी अगर रेशियो कंसेप्ट देखे जाए तो ये निकल के आती है फाइनल स्टैंडर्ड फॉर्मूले से M Y upon mass of Y upon mass of electron plus mass of Y. आपको पता है इलेक्ट्रॉन का मास लगभग लगभग नहीं के बराबर, बहुत कमजोर कम होता है। तो आप देख सकते हैं मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत कम है यहाँ पे, या मास ऑफ वाई आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा होता है, मान लीजिए लगभग 10,000 गुना होता है इसका मास वाई का। तो maximum energy mass of Y की वजह से कौन ले जाएगा, इलेक्ट्रॉन। लगभग यहाँ बोला जाता है इलेक्ट्रॉन जो होता है लगभग लगभग 99% ऑफ एनर्जी यहाँ से लेके निकल जाता है। तो जो भी इलेक्ट्रॉन है वो लगभग 99% तक एनर्जी लेके निकलता है जो रिएक्शन में होती है। इसी तरह बीटा में भी जो लगभग ये ई प्लस निकला, ये भी लगभग 99% ऑफ the energy लेके चला जाता है। नेक्स्ट गामा डीके। देखिए अल्फा और बीटा में एक्चुअल में क्या पार्टिकल्स निकलते हैं, जैसे इसमें इलेक्ट्रॉन निकला, इसमें पॉजिट्रॉन निकला, अल्फा में हीलियम निकला। लेकिन गामा डीके में क्या होता है बच्चों, एक्चुअल में कोई पार्टिकल ही नहीं निकलता। गामा डीके क्या है, एक एनर्जी रेडिएशन है जो निकलते हैं। रेडिएशन कैसे निकलते हैं, क्या होता है आपका जो न्यूक्लियस जैसे यहाँ पे बना, ये डॉटर न्यूक्लियस बने वाई, ये डॉटर न्यूक्लियस बना वाई, ये क्या होता है बहुत बार एक्साइटेड स्टेट बनता है अपने।
तो जब ये वाई स्टार बनता है तो ये अपने को पता है कोई भी अपने एक्साइटेड स्टेट में रहना पसंद नहीं करता, वो अनस्टेबल होता है। तो स्टेबिलिटी अटेन करने के लिए ये क्या करते हैं, कुछ फोटोन यानी कि डी एक्साइट होते हैं और एनर्जी रिलीज करते हैं, और जो एनर्जी होती है ये गामा रेडिएशन के रीजन में लाई करती है, इसलिए इनको गामा डीके होता है। तो याद रखिए एक्चुअली उनको पार्टिकल नहीं, ये एनर्जी रेडिएशंस होते हैं। प्लस याद रखिएगा जब तक अल्फा ना हो या बीटा डीके ना हो, कहीं अल्फा बीटा होने के बाद ही तो आपका वाई डॉटर न्यूक्लियर बनेगा, ये दोनों में से कोई एक होगा, उसके बाद याद रखिए गामा डीके होता है। गामा डी सबसे लास्ट में, सबसे पहले अल्फा या फिर बीटा ही होते हैं। नेक्स्ट आता है रेडियो एक्टिव डीके में स्टैटिस्टिकल लॉ, बड़ा ही सिंपल सा है। इसमें आपको पता ही होना चाहिए कि अगर इनिशियली ए के न्यूक्लियाई N0 है, बी के कुछ भी नहीं है, ए अनस्टेबल है, बी स्टेबल न्यूक्लियाई। तो मान लीजिए किसी इंस्टेंट पे एन है, number of nuclei B N dash बचे हैं। तो बच्चों रेडियो एक्टिव डीके लॉ के अकॉर्डिंग जो number of nuclei of A जिस रेट से डीके होते हैं वो directly proportional to number of nuclei जो ए के बचे हैं। जैसे इस टाइम पे एन बचे हैं तो ये एन के प्रोपोर्शनल होता है, उसको अपन एक्टिविटी भी बोलते हैं, एक्टिविटी ऑफ सैंपल। तो एक्टिविटी मतलब लैम्डा इंटू एन या फिर rate of change of nuclei of A which is minus का मतलब कम हो रहे हैं ये बताता है। फिर ये कुछ अपने यूनिट्स हैं, 1 क्यूरी 3.7 10 DPS, DPS मतलब डिसइंटीग्रेशन पर सेकेंड। जब बच्चों आप इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे इंटीग्रेट करके तो आपके जो number of nuclei of A बचते हैं किसी भी इंस्टेंट, याद रखना ये बचे हुए हैं, जो डीके वो नहीं बताता, जितने बच गए वो आता है N0 ई की पावर माइनस लैम्डा टी। अब न्यूक्लियाई ज्यादा तो मास भी ज्यादा, तो आप चाहें तो मास में भी एग्जैक्ट सेम रिएक्शन लिख सकते हैं। अब एन किसके प्रोपोर्शनल है, एक्टिविटी के, तो जो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई बचे उनका रिएक्शन, जो मास का रिलेशन और एक्टिविटी का रिलेशन एग्जैक्ट सेम आता है। तो याद रखिए बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट में से एक है ये, तीनों के रिलेशन सेम है तो कैलकुलेशन तीनों में लगभग सेम लगा सकते हैं आप रेशियो के कंसेप्ट से। अब क्या है ध्यान से देखिए, हाफ लाइफ बड़ा ही इजी सा पार्ट है। हाफ लाइफ क्या बताता है, अगर आपके किसी ए के मान लीजिए बी में बना, इसके टी इक्वल्स टू 0 पे N0 nuclei थे, तो ये हाफ लाइफ का मतलब है ये आधे नंबर ऑफ न्यूक्लियाई कब बचते हैं, which is N0 by 2। तो जब तक N0 by 2 nuclei हो जाते हैं उसको बोला जाता है half life, which is ln2 by lambda. ये बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। JEE में अगर क्वेश्चन आता है रेडियो एक्टिव तो मान के चलिए इसका यूज होता ही रहा है। एडवांस में, मेंस में बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं। फिर और क्या आता है, हाफ लाइफ का यूज कैसे करते हैं, अगर इनिशियली N0 निकले तो एक half life by N0 by 2, दो हाफ निकली तो N0 by 2 square, तीन हाफ लाइफ बाद N0 by 2 cube और एन हाफ लाइफ बाद N0 upon 2 की पावर एन, ये हो जाता है। ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। तो कोई एग्जाम में बोलता है कि तीन हाफ लाइफ निकले तो बताओ ए के कितने न्यूक्लियर बचेंगे, 3 half by N0 by 2 की पावर क्यूब। डायरेक्ट आंसर आपका पता चल जाता है। और एक छोटा सा टर्म और है यहाँ पे एवरेज लाइफ का। एवरेज लाइफ कुछ नहीं होती है, sum of all nuclei upon number of nuclei, तो ये आती है 1 बाय लैम्डा। तो half life ln2 by lambda, average 1 by lambda.
स्टैंडर्ड रिजल्ट है, याद रख सकते हैं आप। अब रेडियो एक्टिव तो पहला वाला जो अपन ने देखा ये बड़ा सिंपल डीके था, ए से बी बस खत्म। लेकिन ये वाला जो डीके है ये एक्स से वाई भी जा रहा है, एक्स और एक्स से जेड दोनों साथ में हो रहा है, साइमल्टेनियस डीके जिसको बोलते हैं, एक साथ दो दो डीके हो रहे हैं। तो मान लीजिए एक्स से वाई हो रहा है अल्फा डीके के प्रोसेस से और एक्स से जेड हो रहा है बीटा डीके के थ्रू, तो ये दो अलग अलग। तो पहले प्रोसेस की half life T1, second process की हाफ लाइफ T2। तो बच्चों इस केस में आपको कुछ डायरेक्ट याद रखना होता है कि जो हाफ लाइफ होती है इस पूरे एक्स की वो आती है जैसे पैरेलल वाले होते हैं ना रेजिस्टेंस, वैसा फॉर्मूला 1/T1 plus 1/T2। और कोई लैम्डा इफेक्टिव पूछता है यहाँ पर आपको, तो लैम्डा इफेक्टिव डायरेक्टली आपका लैम्डा 1 प्लस लैम्डा 2 डायरेक्ट लिखा जा सकता है। तो डायरेक्टली यहाँ पे रिजल्ट याद रखना है आपको हाफ लाइफ के लिए। अब न्यूक्लियर एनर्जी पे चलते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी मतलब बच्चों फ्यूजन, फ्यूजन वगैरह इन सब की बातें करें तो फ्यूजन में क्या होता है, फ्यूजन में सबसे पहले हायर नंबर वाले छोटे में टूटते हैं। तो यहाँ पे याद रखिएगा यूरेनियम जो है दो तरीके से ब्रेक कर सकता है, पहले रिएक्शन के थ्रू या दूसरी। पहले में दो न्यूट्रॉन्स निकलते हैं, दूसरी रिएक्शन में तीन न्यूट्रॉन, तो दोनों में अप्रोक्सीमेटली देखा जाए तो 2.5 इलेक्ट्रॉन्स न्यूट्रॉन निकले, 2. पहले में दो, तीसरे में दूसरे में तीन, तो एवरेज हुआ 2.5। तो इन जनरली आप बोल सकते हैं कि 2.5 न्यूट्रॉन्स निकलते हैं एक एवरेज रिएक्शंस में। यहाँ पर एक भी यूरेनियम ब्रेक हुआ तो लगभग 2.5 न्यूट्रॉन एवरेज निकलते हैं यहाँ पर। अब याद रखिएगा जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं उनमें यूरेनियम आपका मेन फ्यूल होता है, यूरेनियम के बिना कुछ भी नहीं हो सकता यहाँ पर। तो यूरेनियम में क्या होता है बच्चों, जब तक न्यूट्रॉन का बॉम्बार्डमेंट नहीं होता, जैसे ये न्यूक्लियस मान लीजिए यूरेनियम आपका, जब तक आप इसमें न्यूट्रॉन फेंक के नहीं मारोगे ये रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं होती। तो न्यूट्रॉन्स का होना बहुत जरूरी है। आप देख सकते हैं एवरेजली 2.5 न्यूट्रॉन निकलते हैं, मतलब ये रिएक्शन सेल्फ सस्टेन्ड, एक न्यूट्रॉन दिया तो बस आगे रिएक्शन खुद ही प्रोसीड कर जाती है। इसलिए याद रखना ये रिएक्शन बहुत तेजी से एक्सपोनेंशियली ग्रो कर सकती है। तो जब भी न्यूक्लियर रिएक्टर में इस रिएक्शन को रोकने के लिए क्या करते हैं, या तो हैवी वाटर, हैवी वाटर क्या होता है, न्यूट्रॉन्स को स्लो डाउन करता है, या फिर कंट्रोल रॉड्स। कंट्रोल रॉड्स का काम क्या होता है, जो भी एक्सेस न्यूट्रॉन्स होते हैं उनको अपने ऊपर एब्जॉर्ब कर लेती है और रिएक्शन को स्लो डाउन कर लेती है। तो यहाँ पे याद रखिए जो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर होता है जो रिएक्शन की रेट को बताता है, जितने भी पावर प्लांट्स होते हैं उसमें 1 के इक्वल रखा जाता है। अगर 1 से ज्यादा हो गया रिएक्शन बहुत तेज जा रही है, अनकंट्रोल है, प्लांट फूट सकता है आपका। लेकिन अगर के की वैल्यू कम हो जाएगी तो रिएक्शन स्लो डाउन हो रही है, एनर्जी कम प्रोड्यूस होगी, आपका प्लांट बंद होने वाला है। तो के की वैल्यू ट्राई करी जाती है कि 1 के पास ही रखी जाए ताकि वो जो है आइडियल ही चले और कोई प्रॉब्लम्स ना हो प्लांट्स में। तो ये अपना फ्यूजन। नेक्स्ट आता है फ्यूजन। फ्यूजन में क्या होता है, फ्यूजन याद रखना बहुत फ्यूचरिस्टिक एनर्जी काइंड ऑफ देखा जाता है, ये एक्चुअल में होती ही नहीं, अपन कर ही नहीं पा रहे अर्थ पे। प्रॉब्लम क्या है इसमें कि जब दो हाइड्रोजन, मान लीजिए हाइड्रोजन है, जैसे अगर मैं सन के एग्जांपल, सन के आपको पता है हाइड्रोजन गैस से बना हुआ है, तो मान लीजिए दो हाइड्रोजन गैस के न्यूक्लियाई को आपको फ्यूज कराना है, पास लाना है, और पास लाने के लिए दो पॉजिटिव चार्ज के बीच में लगभग डिस्टेंस 0 के इक्वल करना है। तो 0 करने के लिए आपको एनर्जी कितनी चाहिए, पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, देखिए K Q1 Q2 by R, लगभग डिस्टेंस जीरो तो पोटेंशियल एनर्जी इनफाइनाइट, तो लगभग इनफाइनाइट के 10 फैक्टर की एनर्जी चाहिए होती है। तो ये एनर्जी कहाँ से लाते हैं? टेम्परेचर के थ्रू। आपको पता है सन का टेम्परेचर कोर का बहुत ज्यादा है, उसकी जो अंदर कोर है उसका टेम्परेचर इतना ज्यादा होता है कि जो हाइड्रोजन गैसेस के बीच का जो डिस्टेंस है 3/2 kT जो एनर्जी होती है वो इतनी लगभग चाहिए होती है, और इसके लिए आपको टेम्परेचर लगभग इतना चाहिए, और ये टेम्परेचर जो है सन पे इजीली अवेलेबल होता है। लेकिन हाँ, अर्थ पे भी करी जा रही है, लेकिन इतना ईजी नहीं है, फिजिबल नहीं है अभी कर पाना। तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा एनर्जी निकलती है फ्यूजन और फ्यूजन में देखा जाए तो सबसे ज्यादा एनर्जी फ्यूजन में निकलती है।